वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम आपकी हिंदी ग्रामर के शॉर्ट ग्रामर का एक टॉपिक पद परिचय पढ़ेंगे। हमारी शॉर्ट ग्रामर के चार टॉपिक हैं। वाक्य के भेद, वाच्य, पद परिचय और रस। वाक्य के भेद और वाच्य, ये दोनों ही टॉपिक हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तीसरा हमारा है पद परिचय। तो आज हम पद परिचय पढ़ेंगे। पद परिचय, जैसे कि हम अपना परिचय देते हैं वैसे ही पद भी अपना परिचय देते हैं। अब पद होते क्या हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले तो आपको शब्द और पद में अंतर पता होना चाहिए। शब्द हमेशा स्वतंत्र होते हैं और जो पद होते हैं वो वाक्य में जब प्रयुक्त हो जाते हैं शब्द तो उनको हम पद कहते हैं। वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है और वाक्य में प्रयोग होने वाले शब्द पद कहलाते हैं। कि जब एक वाक्य, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक बताती हूँ कि तालाब में कमल खिलते हैं, एक हमारे पास ये वाक्य है और एक है खिलते हैं कमल तालाब में, तो दोनों में डिफरेंस क्या है? शब्द दोनों ही सेम है, लेकिन एक वाले पद कहला रहे हैं और सेकंड वाले शब्द कहला रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो सेकंड वाले हैं वो शब्द स्वतंत्र हैं, उनका कोई अर्थ नहीं निकल रहा, लेकिन जो फर्स्ट हमारा जो वाक्य है तालाब में कमल खिलते हैं, उनमें एक अर्थ, सार्थक अर्थ हमारे सामने आ रहा है और वो सारे ही शब्द व्याकरणीय नियमों से बंधे हैं, तो वो पद कहलाएंगे। और हर एक पद का अपना परिचय होता है, तो इसी प्रकार इनका भी अपना एक परिचय है। पद परिचय जो एक टॉपिक आपका, उसके लिए आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ चाहिए वो है आपने जो लोअर क्लासेस में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय, क्रिया जो ये सब पढ़े हैं वही आपके काम आएंगे। अगर आपको याद नहीं है तो आप दोबारा से उन्हें पढ़ लो और समझ लो, क्योंकि अगर आपको ये जो छोटे-छोटे टॉपिक हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, सर्वनाम जो भी है आपको नहीं आते हैं तो आप पद परिचय इसको कर ही नहीं सकते, समझ ही नहीं सकते। तो पहले आपको पद परिचय बता देती हूँ किस प्रकार से करना है। पद पांच प्रकार के होते हैं, पद और पद परिचय। संज्ञा, हर एक वाक्य में संज्ञा भी होती है, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया, सब कुछ होता है। तो आपको पहले ये देखना है कि वाक्य में प्रयुक्त शब्द है क्या। अगर संज्ञा है तो संज्ञा में आपको कौन-कौन सा पद परिचय देना है। जैसे संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। तीनों भेद संज्ञा के में अगर कोई कौन सा भेद है वो आपको बताना है। उसके बाद लिंग कौन सा है, वचन कौन सा है, कारक क्रिया का वो करता है या क्रिया का कर्म है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था, लिंग, वचन, कारक ये लोअर क्लासेस में आप पढ़ चुके हो, सब कुछ आपको पता है। एक बार फिर से समझ लेना, पढ़, पढ़ लेना, तो आपको जो ये पद परिचय जो आपका टॉपिक है वो अच्छे से आपको समझ आ जाएगा। सेकंड है सर्वनाम। अब सर्वनाम के भेद वाक्य में प्रयुक्त आपको पता है कि संज्ञा के स्थान पर जो काम आते हैं वो सर्वनाम होते हैं। तो सर्वनाम के कौन सा भेद वो है? पुरुषवाचक है, निश्चयवाचक है, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक या निजवाचक। जो भी सर्वनाम है वो आपको वहां पे लिखना है। उसके बाद लिंग, वचन, कारक और वो क्रिया का कर्ता है या क्रिया का कर्म है वो आपको देखकर वहां पे लिखना है। आपको जब मैं उदाहरण दूंगी तब आपको मैं ज़्यादा अच्छे से और बता दूंगी। नेक्स्ट है विशेषण। अब आपको विशेषण, जैसे कि आप पढ़ चुके हो कि कोई विशेषता बताता है किसी की तो वो विशेषण होता है। विशेषण के कितने भेद है? चार, गुणवाचक, संख्यावाचक, सार्वनामिक और परिमाणवाचक। ये चारों ही भेद, विशेषण का कौन सा विशेषण है, कौन सा भेद है वो आपको लिखना है। उसके बाद उसकी अवस्था कौन सी है, उसके बाद वही लिंग, वचन और विशेष्य, आपको यहाँ पे विशेष्य लिखना है। नेक्स्ट है क्रिया, जैसे क्रिया के भेद लिंग, वचन, पुरुष, धातु, काल। अब जो क्रिया है उसके अंदर आपको काल ये भी लिखना है। नई ऐड है इसके अंदर काल, जो आपको संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण में नहीं लिखना था, लेकिन जो क्रिया है इसमें आपको ये सब लिखना है और क्रिया का कर्म कौन है। नेक्स्ट है अव्यय। क्रिया विशेषण के जो भेद है वो आपको लिखने हैं, उपभेद और विशेष्य क्रिया का निर्देश क्या कह रहा है ये आपको उसके अंदर लिखना है अव्यय में। तो अगर आप इसको ज़्यादा अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप पहले लोअर क्लासेस के जो ये टॉपिक है छोटे छोटे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, लिंग, वचन, कारक, ये सब पढ़ लीजिए तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। बाकी का नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और समझा दूंगी।